आज हम बात करेंगे आयुर्वेद में मौजूद उन उपायों की जिनसे कि आप अपने बढ़े हुए creatinine level को कम कर सकते हैं। दरअसल creatinine हमारी बॉडी में मौजूद एक waste product होता है जो किडनी में आई खराबी या प्रोटीन के ज़्यादा सेवन से हमारे ब्लड में इंक्रीज होने लगता है, जिससे हमारी किडनी धीरे-धीरे डैमेज होने लगती है। लेकिन आयुर्वेद में कई ऐसे उपाय मौजूद हैं जिनसे कि आप अपने बढ़े हुए creatinine level को reduce कर सकते हैं और किडनी की समस्या से बचे रह सकते हैं। तो चलिए एक एक करके हम उन उपायों के बारे में जान लेते हैं जो आपके बढ़े हुए creatinine level को कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर आता है मुनक्का। अगर आप अपने बढ़े हुए creatinine level को reduce करना चाहते हैं तो उसके लिए मुनक्के के पानी का सेवन कर सकते हैं। आपको मुनक्के को रात भर के लिए पानी में भिगोकर छोड़ देना है और सुबह उठते ही उस पानी का सेवन करना है। ऐसा करने से मात्र कुछ ही दिनों में आपका creatinine level reduce हो सकता है और आप अपनी इस समस्या पे राहत पा सकते हैं। Creatinine level को reduce करने के लिए दूसरे आयुर्वेदिक नुस्खे की बात की जाए तो इसके लिए आप कॉर्न सिल्क यानी कि भुट्टे के बाल का प्रयोग कर सकते हैं। कॉर्न सिल्क में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी और नेचुरल ड्यूरेटिक जैसे गुण पाए जाते हैं जो आपके बढ़े हुए creatinine को यूरिन के रास्ते बाहर निकालने में मदद करते हैं। कॉर्न सिल्क का प्रयोग करने के लिए आप एक कप गर्म पानी में दो चम्मच कॉर्न सिल्क को डाल लें और फिर 10 मिनट बाद उस पानी को पी लें। ऐसा करके आप अपने creatinine level को कम कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपने तीसरे उपाय की तरफ। Creatinine level को कम करने के लिए आपको अपने नमक के सेवन पर भी खास ध्यान देना होगा। आमतौर पर हम जिस नमक को अपने खाने में यूज करते हैं उससे हमारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो सकता है, जिससे कि हमारा creatinine level बढ़ने का भी खतरा बना रहता है। इसलिए creatinine level को कम करने के लिए आपको सफ़ेद नमक की जगह सेंधा नमक का प्रयोग करना होगा। इसके अलावा आप अपने creatinine level को कम करने के लिए कैमोमाइल टी का सेवन भी कर सकते हैं और इसके सेवन से अपने बढ़े हुए creatinine को कम कर सकते हैं। साथ ही इसका सेवन आपको डायबिटीज़ की समस्या से भी छुटकारा दिला सकता है। तो ये है आयुर्वेद में मौजूद वो नुस्खे जिनकी मदद से आप अपने बढ़े हुए creatinine level को reduce कर सकते हैं। तो अगर आप हाई creatinine level की समस्या से परेशान हैं तो हमारे द्वारा बताए गए टिप्स को डॉक्टर की सलाह से अपने रोजाना के जीवन में शामिल करें। और अगर हाई creatinine की वजह से पहले से ही किसी की किडनी खराब हो चुकी है तो वो इन चीज़ों का सेवन बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल ना करें। अगर आप भी किडनी से रिलेटेड या फिर किसी भी अन्य समस्या से परेशान हैं तो हमारे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल karma ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। karma ayurveda ने अब तक डेढ़ लाख से अधिक मरीजों को ठीक किया है और आज वे बिना किसी परेशानी के अपना जीवन जी रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।